हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? बढ़िया, मस्त रहिए और एंटरटेनमेंट का मज़ा तो है ही आपके लिए। कहते हैं ना कि अगर शो को अच्छी टाइमिंग मिल जाए तो यार बात ही अलग होती है, क्योंकि बॉलीवुड स्टार भी अपनी मूवी तभी रिलीज़ करते हैं जब उन्हें लगता है कोई फेस्टिवल नहीं है या कोई आईपीएल नहीं है या फिर कहें कि भाई कोई मैच नहीं है। ऐसे में कहीं ना कहीं मूवी क्रैश कर जाती है। अगर हम बात करें छोटे पर्दे की तो छोटे पर्दे पर बहुत सारे नए शो आने वाले हैं। हर शो की टीआरपी का बैंड बजा हुआ है। ऐसे में कलर्स पे एक बहुत ही बेहतरीन शो का प्रोमो आया था, krishna mohini, जहां पे जो है अभी तक ये नहीं पता कि जो वो लड़का है वो लड़की है या फिर वो किन्नर है। और ऐसे में debattama shah का लुक फैंस को ठीक लगा। ऐसे में उस शो के बारे में फैंस सबसे ज़्यादा सर्च कर रहे थे कि आखिरकार उसको कलर पर क्या टाइमिंग मिलेगी। काफ़ी ने तो आइडिया लगाया था शायद नाइन थर्टी मिलेगी, लेकिन भाई पहले ही उनके प्रोड्यूसर प्रोडक्शन बिहोन ने ये डिमांड कर दी थी कि हमें बेस्ट टाइमिंग चाहिए, हमारे पास बहुत सारे एपिसोड हैं। ये शो जून में आने वाला था, लेकिन इस शो को अच्छी टाइमिंग मिलने की वजह से ये शो आपको जो है अप्रैल के महीने में ही देखने को मिलने वाला है। शो का प्रोमो आ गया है with time with date, Krishna Mohini 29 अप्रैल शाम सात बजे ओनली कलर्स। तो ऐसे में जो है देबात्मा के सोशल मीडिया पर एक ही कमेंट सबसे ज़्यादा हो रहा है, चलो भाई देबात्मा फिर से सेवन ओ क्लॉक पर आ रही है। इससे पहले भी सेवन ओ क्लॉक पर ही उनके शो आए हैं, फिर चाहे आपका शौर्य अनोखी हो या फिर मिठाई हो। अब देखना है कलर्स पे krishna mohini कितना बड़ा धमाल मचाता है। fahmaan khan को देखने के लिए सब बेताब हो रहे हैं। यकीन मानिए सेवन ओ क्लॉक पर कलर्स पे सबसे ज़्यादा रश है। अब मुझे लगता है उसके अपोजिट teri meri dooriya शायद डगमगा सकता है, क्योंकि आजकल उसकी टीआरपी वो धमाल नहीं मचा रही है जो पहले मचा रही थी, क्योंकि पुराने किरदार टाटा बाय कर चुके हैं, नए किरदार नए चेहरे में लॉन्च कर दिए। तो ऐसे में krishna mohini को सेवन ओ क्लॉक के टाइम मिलने पर क्या उड़ारियन ऑफ ईयर हो जाएगा या उड़ारियन की स्लॉट चेंज होगी? कमेंट करके जरूर बताइए। बाकी जानकारी के लिए लाइक सब्सक्राइब दोनों बनता है।